करते हैं एक्सरसाइज 13.4 से क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर कह रहा है find the radius of a sphere whose surface area is 154 centimetre square. तो यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि, अ, स्फीयर का रेडियस पता करो जबकि surface area 154 centimetre square दिया हुआ है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए surface area 154 centimetre square जैसा कि दिया गया है और रेडियस हमको पता करना, तो it is given that, it is given that surface area of sphere is equal to 154 centimetre square. तो जैसा कि हमको पता है कि जो surface area है स्फीयर का ये होता है 4 पाई आर स्क्वायर। तो 4 पाई आर स्क्वायर हम इस, अ, surface area of sphere की जगह पे लिख लेंगे इज इक्वल टू 154, ये सेम है। तो अब यहाँ पे 4 की जगह पर 4 और जो पाई है इसकी जगह पे 22/7 और जो रेडियस है तो रेडियस का स्क्वायर, क्योंकि हमें ये पता करना है तो इसके, इसे हमें छोड़ना पड़ेगा, और 154। अब यहाँ पे ये जो रेडियस स्क्वायर है इसको हम यहीं पे रहने देंगे और बाकी सारे नंबरों को उधर ले जाएंगे। तो क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है तो ये चले जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में, मतलब ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 154 मल्टीप्लाई 7 और ऊपर जो ये रेडियस है इससे 4 और 22 ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो ये आ जाएगा नीचे, तो 4 इंटू ट्वेंटी टू। तो अगर हम इसको 11 से कट करें तो ये होता है 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू और 11 वन ज़ा इलेवन, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर। तो अब यहाँ पे, अ, हम 2 से इस 14 को अगर कट करें तो ये 7 पे कट हो जाएगा। तो जो अब हम फाइनल हमारे पास में जो नंबर बचा है वो है 7 7 और नीचे 4 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू टू। तो ये हमारा आर स्क्वायर आ गया। अब इधर भी सेवन, अ, दो बार सेवन है और दो बार यहाँ पर 2 है, तो इसीलिए इसको हम लिख सकते हैं सेवन अपॉन टू और इसका स्क्वायर और यहाँ पे आर का स्क्वायर। तो इसीलिए ये जो 2 और इधर जो 2 है ये कैंसिल हो जाएगा। तो इधर जो अब रेडियस हमारे पास में बचेगा ये बचेगा सेवन अपॉन टू। और अगर हम इसको, अ, डिवाइड में, अ, 7 को अगर हम 2 से डिवाइड करें तो ये आ जाएगा 3.5 सेंटीमीटर। तो देयरफॉर जो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा रेडियस ये हो जाएगा 3.5 सेंटीमीटर और ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का।